University of Mumbai distance open learning का Hall Ticket कब आएगा FYBCOM का, और दूसरा कौन से कोर्सेज का Examination Postponed हुआ है वो भी हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए दो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टूडेंट की तरफ से आ रहा है कि सर Hall Ticket कब आएगा और कौन से Examination Postponed हुए हैं। तो ये इस वीडियो में जो है हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस टॉपिक के ऊपर। तो अगर आप university of Mumbai centre for distance and online education से स्टडी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे देखो ये CDOE दिखता है। आप Mumbai University की वेबसाइट पे आओगे तो आपको ये centre for distance and online education open हो जाएगा। और जस्ट आप मोबाइल में भी नीचे ऐसा थोड़ा सा ड्रैग करोगे तो यहाँ पे देखो Examination Postponed का आ जाएगा, ठीक है। अब ये Examination Postponed का जो है <clears throat> हम लोग ओपन कर लेते हैं, नया लिंक में ओपन करता हूँ मैं, और ये BSc IT, ठीक है, और ये MCA का कुछ कोर्सेस है, ठीक है, और <coughs> I guess ये भी नोटिस है, <coughs> ये भी देख लेते हैं ना। अब ये जो नोटिस है, Hall Ticket कब आएगा वो भी मैं डिस्कस कर लूंगा। पोस्टपोन का क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये नोटिस जो है कभी आया है, सेकेंड ऑफ दिसंबर को आया, मतलब ये कल के दिन नोटिस अपडेट हुआ था, ठीक है। और ये नोटिस में किसके बारे में बोला है, यहाँ पे SYBA semester three, semester three और फिर SYBCOM semester three fresh and repeaters. तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में बोल रहा है, सेमेस्टर थ्री के बारे में बात कर रहा है। किसके बारे में, सेमेस्टर थ्री, जिसमें SYBA, SYBCOM, ठीक है, और फ्रेश रिपीटर दोनों सिर्फ सेमेस्टर थ्री, जो सेवनटीन दिसंबर से होने वाला था, जो फोर्टीन दिसंबर से होने वाला था, उसका Examination Postponed करके अभी फोर्थ जनवरी से कर दिया गया है, ठीक है, फोर्थ जनवरी से इलेवेंथ। इवन SY जो बैफ है उसके भी जो है Examination Postponed किए गए हैं। सर उसके अलावा कुछ इसके अंदर मेंशन नहीं किया गया है। यहाँ पे प्रॉपर जो डिजिटल साइन है वो प्रॉपर यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। ये IDOL का नोटिस है, ठीक है ना। अब जो है यहाँ पे BSc IT का एक नोटिस और है, देखो ये वाला नोटिस। अगर इस नोटिस की बात करें हम लोग यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस नोटिस में ये भी वही कल के दिन ही आया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे BSc IT के जो कोर्सेस हैं उसमें सेमेस्टर वन, सेमेस्टर थ्री के कोर्सेज हैं, ठीक है। SYBSc जो CS के लिए कंप्यूटर साइंस और IT information technology, तो इसके जो एग्जामिनेशन होने वाले थे दिसंबर में, इनके Examination Postponed किए गए, ठीक है। अगर मैं यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे आके देखता हूँ तो यहाँ पे जो है, अगर आप इसको मैं वापस से रिफ्रेश करता हूँ, देखो मैं हमेशा बताता हूँ कि आप वेबसाइट खुद से चेक कर सकते हो, बट सबसे बुरा और सबसे You know शौक तब लगता है कोई स्टूडेंट मुझे कॉल करता है और उसका पहला सेंटेंस होता है कि सर मैं आपको फॉलो करता हूँ, आपके वीडियोस देखता हूँ, और फिर क्वेश्चन पूछता है कि सर <laughs> जो है मुझे ये टाइम टेबल नहीं मिला है, सर टाइम टेबल कब आएगा, ये क्वेश्चन पूछता है। तो मैं समझ जाता हूँ कि इसने जो है काफ़ी अच्छे से मेरा <laughs> वीडियो देखा है, ठीक है। तो अब ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है, ठीक है, क्योंकि मैं बताता हूँ कैसे चेक करना है, तो वीडियो ऑफकोर्स अगर कोई वीडियो देखेगा तो जाहिर से खुद से चेक कर सकता है, राइट, है ना। ना यहाँ पे अगर आप देखोगे एक टैब आता है डेट ऑफ कमेंसमेंट का, ठीक है। अब ये डेट ऑफ कमेंसमेंट के अंदर कोई नया अपडेट नहीं है, वही पोस्टपोन्ड वाला ही नोटिस हम लोग कंसीडर करेंगे। लेकिन सर टाइम टेबल अगर हमको चेक करना हो तो ये एग्जामिनेशन का जो टैब है मोबाइल में ना थोड़ा नीचे दिखेगा, आप ध्यान रखिएगा, ऊपर नीचे चेक कर लीजिएगा, ठीक है, स्क्रॉल करके मोबाइल के अंदर। अब यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं एफ वाई बी ए का टाइम टेबल चाहिए तो यहाँ पे आपको एफ वाई बी ए का टाइम टेबल मिल जाएगा। यहाँ पे कॉमर्स का चाहिए, यहाँ पे मैनेजमेंट का है, साइंस, मतलब जितने भी कोर्सेज हैं, B S C I T, diploma, technology, ये सारे कोर्सेज के जो है यहाँ पे आपको टाइम टेबल मिल जाएंगे, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया था कि सेमेस्टर थ्री का टाइम टेबल नहीं अपडेट हुआ है, है ना, तो इसी वजह से जो है नहीं अपडेट हुआ था। तो मोस्ट प्रोबेबली जो है आइडोल एग्जामिनेशन लास्ट मोमेंट पे जो है पोस्टपोन करना, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ आइडोल है तो मुमकिन है <laughs> तो कुछ भी पॉसिबल है। वो हो सकता है वर्क बर्डन बहुत ज्यादा हो, क्योंकि मैं खुद कॉलेज में काम करता हूँ इसलिए। नाउ अब स्टूडेंट का डाउट ये है कि सर ये जो एग्जामिनेशन है एफ वाई बी ए का, एफ वाई बी ए और एफ वाई बी कॉम का जो फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जामिनेशन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टाइम टेबल जो है पाँच दिसंबर से जो है स्टार्ट हो रहा है हमारा पेपर। लेकिन सर आज तीन तारीख है और अभी तक Hall Ticket नहीं आया है। तो देखिए मैं खुद वेट कर रहा हूँ कि आइडोल की तरफ से कुछ इंस्ट्रक्शन आए, ठीक है। बट एक चीज मुझे ये कंफर्म है कि एग्जामिनेशन पाँच तारीख को होगा, ठीक है, अभी तक कोई अपडेट नहीं, क्योंकि मैं खुद कॉलेज में पढ़ाता हूँ, तो जिस, जिस कॉलेज में सेंटर्स जाते हैं ना वहाँ पे आइडोल से कंफर्मेशन होता है कि आप हमको इतनी नंबर ऑफ सीट्स दे रहे हैं, हम इतने स्टूडेंट भेजेंगे आपको इतने ये सारे लेक्चर्स के, ठीक है, पेपर चेक एंड ऑल सारी चीज़ें सिस्टम प्रोसेस के हिसाब से। तो अभी तक कोई नोटिस नहीं आया है। तो ये जो पाँच तारीख से पेपर होने वाले हैं, ठीक है, ये तो एफ वाई बी कॉम का मैंने ओपन करके रखा है पाँच तारीख से, तो अभी तक इसका नोटिस नहीं आया। तो मैं एक चीज़ आपको और बता दूं कि ऐसा एक बार और हुआ है कि एक दिन पहले आइडोल ने Hall Ticket जनरेट किया था, मतलब कल एग्जामिनेशन है और आज रात में Hall Ticket आ रहा है, तो किसी का नाम का मिस्टेक है, किसी का सेंटर का मिस्टेक है, तो उसमें कुछ नहीं कर सकता है। ऐसा आइडोल ने एक बार कर चुका है, ठीक है, मतलब पहले आइडोल था, अभी CDOE हो गया है, नेम चेंज हुआ है, ठीक है, तो कर चुका है। तो मतलब क्या है सर, आज रात तक वेट करो, कल तक वेट करो, Hall Ticket आ जाएगा, नहीं आएगा तो पोस्टपोन का नोटिस आ जाएगा, ठीक है, कुछ ना कुछ अपडेट तो आ जाएगा, ठीक है। वैसे कल मैं Instagram पे, टेलीग्राम पे अपडेट कर लूंगा, तो वहां पे आप जुड़ जाना, ठीक है, क्योंकि मैं कॉलेज में लेक्चर्स लेता हूँ और खुद पढ़ रहा हूँ, अभी एल एल बी कर रहा हूँ मैं, तो थोड़ा टाइम कम मिलता है, ठीक है, क्योंकि मेरे भी exams आने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए जो वहाँ पे जुड़ जाना, तो मैं शॉर्ट वीडियो या वॉइस मैसेज भेज के अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये जो आपके दो क्वेश्चन थे कि Hall Ticket कब आएगा, कैसे डाउनलोड करना है, देखो कैसे डाउनलोड करना है उसका वीडियो ऑलरेडी मैंने बना के रखा है, ठीक है। मेरे टेलीग्राम पे वापस से मैं रीशेयर कर दूंगा, ठीक है, या डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, ठीक है, या आई बटन पे यहाँ पे दिख रहा होगा वहां पे चेक कर लेना आपको, ठीक है। तो कैसे डाउनलोड करना हो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया डिटेल में। Hall Ticket का जब आ जाएगा अपडेट तो मैं खुद जो है आपको मेरे टेलीग्राम पे, Instagram पे जो है स्टोरी डाल दूंगा, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।